हेलो अब नेहा और वेलकम बैक तो मैं चैनल इन दिस वीडियो वी विल टॉक अबाउट एम पी सी जिरो जिरो वन इंपोर्टेंट कॉस्टिंज और मैं सबसे पहले की टॉपिक बिता देती हूं कि कौन-कौन सो टॉपिक आपको पूरा प्रिप्यार करना है उससे पहले प्ल सबसे पहला टॉपिक है क्रियेटिविटि इस से अभी मैं क्कॉष्षन आपको दिखाओंगी कि फ्रिक्वेंटली कॉष्षन पूछा गया है हर साल एब्री ये यह सिती पूछा गया है और इसके पूरे टॉपिक से मतलब है कि इसकी ठीयोरी इसके आसपेक्ट शिल्ग टा जो टॉपिक है यह कवर करना है सेकंड टॉपिक है प्रॉब्लम सॉल्विंग का प्रॉब्लम सॉल्विंग का भी क्वेश्चन बहुत ही बार पूछा गया है इन दोनों को मैंने प्लेलिस बनाई हुई है आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं और अच्छे से इसको प्रिपेर कर लेना ठीक है नेक्स टॉपिक है इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस के जितनी भी ory है na सारी के सारी ory आप प्रिपेर कर ले लेना उसके सारे क्वेश्चनज दो हैं वो फ्री कोछे गैए पास्थि थिए ठेक है और स्टय lets के ति तिोरी है और हावर्ड गार्डनर की थियोरी है सारी जितनी भी थियोरी हैं इंटेलिजन्स की वो सारी आपको प्रिपेर करनी है मतलब कि जो स्केल वगरा है ठीक है वो भी इंटेलिजन्स में जो MPC 001 का जो पेपर है वो उसमें दिया हुआ है टॉपिक बुक में बहुत अच्छे तरीके से दिया हुआ और इसका भी मैंने टॉपिक बहुत अच्छे से कवर किया हुआ है अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं मैं पूरी जितनी भी प्लेलिस्ट है सारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी यह जो तीन ट को आपको प्रिपेर करना है ठीक है उसके बाद जो मौडल्स ऑफ मेमरी है उसको आपको प्रिप्यार करना है ओके उसके भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुए हैं और एक क्वेश्चन है की इम्पोर्टन की अफ कॉगनिटिब ठीक है यह important एक question है और एक question है जो information processing approach है वो बहुत ज़्यादा important है ठीक है जितने भी information processing के approaches हैं आप उसको prepare कर लेना चलिए आप question paper देख लेते हैं अगर इतना आप prepare कर लेंगे तो mostly questions आपके उसमें से आ जाएंगे और जो extra question है वो आप इस question paper के तुरू देख सकते हैं देखिए अभी मैंने बात की model की ठीक है जो information processing model of memory इसकी बात की यह question बहुत ही ज्यादा important है और intelligence का question हर बार आया हुआ है ठ देख सकते हो intelligence का question और एक topic है language acquisition का language acquisition के question भी बहुत बार आये है language disorder के भी आये हैं इन दोनों topic को भी आप cover कर लेना देखिए question आप देख सकते हो देखिए intelligence के दो-दो questions यहाँ पर देखिए है creativity का भी question यहां पर है language acquisition का भी question यहां पर है यह भी लेंग्विज और problem solving का भी question यहां पर है तो यह बहुत बार रिपीट हुए question जो topic है आप रिपेर कर लेंगे तो उस topics related बहुत सारी question आए तो आप क्या अगर होगी अगर topic cover करते हो तो आप अगर एक दो question आते हैं तो आप उसको पूरा cover कर लोगे individual question में इस लिए नहीं बता रही हूं क्योंकि बहुत सारे question है creativity से related problem solving से related intelligence से related question prepare करने से अच्छा है कि आप उस topic को ही cover कर लें ठीक है अब यहां पर आप देखो information processing in learning and memory multiple intelligence से देख कि मैंने बताया कि जो intelligence की theory है यह पूरा आपको cover करना पड़ेगा देख सकते हैं तीन तीन question यहां पर पूछे गए intelligence से okay यह और language acquisition की भी questions है और जो language है language disorder जो होती है space disorder वो question यहां पर है मैंने problem solving का बताया था यह भी है you can see aspects of creativity यह question भी आया हुआ है next question paper में आते हैं दिखे stunberg study theory of intelligence यह question भी आया है first question भी measurement of intelligence next है problem solving का question learning disability language structure यह question language related information processing का जैसे मैंने बताया वो आप prepare कर सकते हो यह देखो आप intelligence और creativity के questions दुबारा से repeat हुआ है और अगे नेक्स हम देख सकते हैं देखें फिर से यह two factors theory in intelligence related यह creativity से related problem solving यह तीनों topic मैंने question paper जब देखा है न सारे तो तीनों topic आए ही आए है एक्जाम में तो इसको आप अच्छे से prepare कर लेना language acquisition stages of language acquisition यह देखो आप एक ही question paper में intelligence के बहुत सारे question है यह आप देख सकते हो और वाग एन normans का model of primary and secondary memory यह भी है problem solving का यहां फिर से repeat हुआ है और extra questions आप अपने आप से prepare कर सकते हैं लेकिन जो बहुत ज़्यादा important है आपको पूरे topic को prepare करना ही है वह आप देख सकते हो और question किस type के आएंगे आप इसमें से देख सकते हैं यह मैं आपको आपके मेरा जो telegram group है उस पर share कर दोंगे आप उससे help ले सकते हैं यह देखा आप information processing theory ठीक है और बहुत सारी question है फिर से हाइं intelligence का language acquisition का topic repeat हुआ है language speech disorder मतलब language disorder जो है problem solving का question यहाँ पर फिर से repeat हुआ है in short questions में भी दोनों question आए हुए मतलब 3 important जो मैंने बताया topic तीनों से ही same question आगया next है देखा information processing का processing model of memory और intelligence से related यह दो question है creativity यह question और language acquisition या comprehension इस language से related है तो language का topic आप prepare करोगे तो अपने आप यह सारे topic प्रिपेर हो जाएंगे यह problem solving का question दोबारा repeat हुआ है तो यह आपको जब मैं इसको share करोंगी तो आप उसमें आप check कर ले मैं पूरा नहीं दिखाऊंगी क्योंकि आप खुद से करोगे तो ज़्यादा better होगा इतना मैंने इसलिए question paper दिखाया है कि आप यह जान जाओ कि हाँ यह literally जो three topics है न यह repeat हुए ही है three four topics एक कौन सा topic है एक intelligence का है creativity problem solving और information processing और model of memory यह तीन-चार question topic हमेशा repeat हुए है ओके language disorder का भी आप prepare कर लेना तो I hope यह video आपको helpful होगी और प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने friends के friends के साथ भी शेर कीजिएगा और अगर आप नहीं है तो please मेरे चैनल को subscribe कीजिए थैंक्स फर वच्छिए